Hello friend, welcome to our YouTube channel Udaan the fly. आज की क्लास में हम लोग फिर से अपने RRB, NTPC और GROUP D के प्रैक्टिस पेपर को सॉल्व कर रहे थे, जिसमें हमारा ये पेपर पांचवा है, ठीक है ना। हम लोगों ने चार पेपर सॉल्व कर लिया था, ये हमारा प्रैक्टिस पेपर पांचवा है। तो आइए अपने पेपर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कैसे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस आप एक सर्कल बना लीजिए कि हाँ हमें ये ये चीज़ें पढ़नी है, ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये थोड़ा सा कम। तो आप अगर आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करेंगे ना, तो वहाँ से आपको एक आइडिया लग जाता है कि हाँ किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं और कहाँ से ज़्यादा आएगा, कहाँ से कम आने की संभावना है और किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। ये सब आइडिया आपको खुद जनरेट हो जाएगी और जिस दिन ये आइडिया आपको बन गया उस दिन समझिए आपने एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया, ठीक है ना। ऐसे ही हर सेक्शन में करना पड़ेगा। ये तो हम मैथ करवा रहे हैं ना, आपको रीजनिंग में भी यही काम करना पड़ेगा, आपको जीएस में भी यही काम करना पड़ेगा, जीके जीएस में, ठीक है ना। तो आइए हम लोग अपने सब्जेक्ट पे काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा ये है, सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत के बराबर निम्न में से कौन सी भिन्न है। देखो इसका कहने का मतलब ये है कि अगर इसको हम लोग साधारण भिन्न में बदलेंगे परसेंटेज को तो हमारा क्या आएगा, ठीक है ना। तो आइए साधारण भिन्न में बदलते हैं। ये आपका दिया है सैंतीस सही एक बटा दो, सैंतीस, सैंतीस सही एक बटा दो। क्या आप इसको यही लिख सकते हो? सैंतीस का दो में गुणा करते हैं और एक जोड़ते हैं, ठीक है ना। तो सैंतीस और दूनी कितना, चौहत्तर और एक पचहत्तर, पचहत्तर और बटा में कितना, दो। यही करते हो ना, इतना परसेंट है। इसको हमें साधारण भिन्न में बदलना है। <coughs> तो आपको जब भिन्न किसी भी परसेंटेज को वहां से परसेंटेज रिमूव करना होता तो वो भिन्न बदलता, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, परसेंटेज बनाने के लिए हमें सौ का गुणा करना पड़ता है। अगर हमें परसेंटेज बनाना हो टू गेट परसेंटेज, तो हमें क्या करना पड़ता है, मल्टीप्लाई हंड्रेड का, सौ का। लेकिन अगर to remove percentage, to remove percentage, अगर हमें परसेंटेज हटाना हो तो हमें भाग करना पड़ता है किसका, सौ का। हमें सौ का भाग करना पड़ता है अगर रिमूव करना। तो यहाँ पे ये आपका वैल्यू जो दे रखा है ये परसेंटेज में है, इसको हमें परसेंटेज हटाना है तो सौ का भाग करेंगे मतलब एक बटा सौ। बात समझ में आई ना। पच्चीस से इसको काट लो आप तीन बार में, पच्चीस से इसको आप काट लो चार बार में, चार और दूना आठ, मतलब आपका क्या आ गया तीन बटा में आठ। हमारा आया कितना, तीन बटा आठ। तो इसका साधारण जब इसको भिन्न में बदलेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन बटा आठ। बहुत ही सिंपल था, बात समझ में आ गई होगी। अगले सवाल पे आते हैं।
चलिए अगला सवाल हमारा देखिए क्या लिखा है, एक सेकेंड, वन सेकेंड, एक सेकेंड एक मिनट का लगभग दशमलव भाग है, कितने दशमलव भाग, ठीक है ना। एक सेकेंड, एक सेकेंड, अब आप बताओ एक सेकेंड एक मिनट का, एक मिनट मतलब कितना, साठ सेकेंड, एक मिनट मतलब कितना, साठ सेकेंड, ठीक है ना। पूछा है एक सेकेंड, हमने ऊपर लिख दिया, एक मिनट का मतलब एक मिनट से भाग देना था तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है, ठीक है ना, साठ सेकंड का लगभग कितने भाग है, तो आप छह से इसको काट लो, छह से दोनों को काट लो, कितनी बार में कटेगा, छह से नीचे वाला दस बार में कटेगा, ऊपर वाला दशमलव लगाओ आप, सबसे पहले दशमलव लगा दिया हमने, ये हो गया दस, छह का एक बार भाग गया, चार बचा, छह चार दस, छह का चार में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, छह छवक छत्तीस, चार चालीस, छह छवक छत्तीस, चार चालीस, ऐसे ही भाग जाएगा, ठीक है ना, ऐसे ही है। चलिए, और इसमें जब हम दस का भाग देंगे दशमलव एक अंक और पीछे खिसक जाएगा, तो आपका क्या बनेगा, one point six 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 ऐसे ही बनेगा। अब देखो ये जब हमारा पाँच से ज़्यादा है ना, पाँच या पाँच से ज़्यादा रहता है तो एक बढ़ा देते हैं, वन पॉइंट सिक्स सेवन इसको लिखा जा सकता है, ठीक है ना, वन पॉइंट सिक्स सेवन हम लोग कर सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे जो आंसर आएगा वन पॉइंट सिक्स सेवन, ये आपका पहला वाला ऑप्शन है ना, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल बात क्लियर होनी चाहिए, एक एक बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक। चलिए आते हैं अगले सवाल। चलिए अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया है। ये हमारा <coughs> क्वेश्चन पूछा गया था रेलवे में, ये रेलवे में कहाँ का क्वेश्चन पूछा गया था, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, निर्देशांक ज्यामिति का, निर्देशांक ज्यामिति के ही क्वेश्चन है ये। कहा गया है, देखो निर्देशांक ज्यामिति के क्वेश्चन है, वहां से हम लोग कैसे त्रिभुज का एरिया फाइंड करेंगे देखते हैं। X बराबर चार, y बराबर तीन, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर बारह के द्वारा बनाए गए त्रिभुज का क्षेत्रफल किसके बराबर होगा। देखो हमें सबसे पहले एक फिगर ड्रॉ करना पड़ेगा, हम अपना फिगर ड्रॉ करते हैं। ये देखो ये हमने बना दिया फिगर अपना, ये आपका हो गया x, ये आपका हो गया x अक्ष, और ये आपका हो गया x डैश, ये आपका हो गया y, और ये आपका हो गया y डैश, ठीक है ना, x, x dash, y, y dash हो गया ना। आपको पता है कि इस साइड x की वैल्यू पॉजिटिव होती है, सॉरी अगर x की वैल्यू की बात करें तो इस साइड प्लस होता है, इस साइड माइनस, और y की वैल्यू की बात करें ऊपर प्लस होता है और नीचे माइनस, ठीक है ना। चलिए आते हैं अगले सवाल पे, अपने अगले सवाल पे आते हैं। अरे सॉरी, इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। अब देखो दिया x बराबर चार और y बराबर तीन, और इसके द्वारा आपका दूसरा समीकरण क्या दिया है, three x plus four y is equal to twelve. हम लोग क्या करते हैं ना, बारह से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा, बारह से जब यहाँ पे भाग करेंगे तो तीन से बारह कितनी बार में कटेगा, चार बार में, तो एक्स बटा चार और प्लस वाई बटा कितना तीन, और ये बराबर एक। ये देखो ये हमारा क्या बन गया, हमारा एक होता है ए बटा एक्स X बटा ए प्लस वाई बटा बी बराबर एक, ये हमारा अंतःखंड रूप का समीकरण होता है। यहाँ पे ये जो नीचे ए और बी होता है ये कटे हुए अंतःखंड होते हैं। तो यहाँ पे ए बराबर कितना है चार के और बी बराबर कितना है तीन के। यहाँ भी ए बराबर चार बी बराबर तीन और यहाँ एक्स बराबर चार वाई बराबर तीन दिया गया था, तो कोई दिक्कत नहीं है। तीन और चार हमारे यहीं पे आएगा। देखो हम मानते हैं कि यहाँ पे एक्स हमने ले लिया, ए जो है वो तीन अंतःखंड है तो मतलब इतना तीन हो जाएगा, और हमने बी को ले लिया, सॉरी एक्स चार था, ये चार हो जाएगा। बी वाला आपका वाई अक्ष पे, यहाँ पे हम लोग मानते हैं ये तीन अंतःखंड कटा है, और वही एक्स अक्ष पे भी चार जाना था, तो मतलब यहाँ पे हम लोग चार कामा जीरो गए हैं, चार कामा जीरो गए हैं, फोर कामा जीरो, ठीक है ना, ये एक्स अक्ष है। यहाँ पे हम लोग चार कामा जीरो गए हैं और यहाँ पे हमारा जीरो कामा तीन है, वाई अक्ष पे कितना है तीन है, जीरो कामा तीन है, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ से ये जब इनको मिलाओगे ऐसे तो ये हमारा त्रिभुज बनेगा, ट्रायंगल बन रहा है। क्या बन रहा है जिसकी, अब देखो यहाँ पे 90 डिग्री का है। अगर समकोण त्रिभुज का हमें ये 90 अंश बनाने वाली भुजाओं का मान पता है तो हमारा जो एरिया होता है वो एरिया क्या होता है, एक बटा दो लंब, लंब कितना है तीन और गुणे आधार कितना है चार, एक बटा दो गुणे लंब गुणे आधार। तो दो से चार को काटोगे आप दो बार में, और तीन और दो का गुणा कितना सिक्स वर्ग यूनिट, छः वर्ग यूनिट। तो छः वर्ग यूनिट आपका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, ठीक है ना। छः वर्ग यूनिट यहाँ पे हमारा एरिया आ जाएगा। चलिए आते हैं अगले सवाल पे। देखो ये क्या कहा है, इसमें हमसे बोला गया है, कौन सा क्वेश्चन था, देखते हैं सवाल अपना। सवाल में क्या कहा गया था, हमारा सवाल है ये वाला, ठीक ना, ये क्वेश्चन है। ये देखो इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, कहा गया है ग्राफों x minus y equal to zero और x plus y minus two equal to zero का प्रतिच्छेद बिंदु है। इसका प्रतिच्छेद बिंदु बताना है, मतलब देखो इसका परिच्छेद बिंदु, इसका मतलब हमें x और y का मान निकालना है, ठीक है ना। परिच्छेद बिंदु इसका ज्ञात करना। देखो यहां से अगर x minus Y बराबर जीरो है तो इसका मतलब यहाँ से हमारा क्या आएगा, x बराबर y आएगा, आएगा ना x बराबर y। और आपका अगला दिया गया है x plus y is equal to two, x plus y minus two बराबर जीरो, तो बराबर करेंगे दो उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, हो गया ना। अब x बराबर y, x के स्थान पे आप y या y के स्थान पे आप x रख दो, तो मतलब x plus x बराबर कितना, दो। भाई x बराबर y है तो y के स्थान पे x रख दिया, तो यहाँ से दो एक्स बराबर दो, तो x बराबर कितना आ गया एक, और अगर x बराबर एक आ गया तो यही आपका क्या हो जाएगा, y बराबर भी कितना एक, तो मतलब एक कामा एक, जो आपका परिच्छेद बिंदु है वो कितना है एक कामा एक, तो एक कामा एक आपके चौथे वाले ऑप्शन में यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर बन जाएगा। बात क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पे। चलिए ये क्वेश्चन देखो क्या दिया है, क्या कहा गया है क्वेश्चन में। सवाल में बोला गया है समीकरण पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह का लेखा चित्र एक्स अक्ष को किस बिंदु पर काटता है। एक्स अक्ष को किस बिंदु पर काटता है, ये है एक्स अक्ष आपका और ये है एक्स डैश, ये है आपका वाई और ये है आपका वाई डैश, ठीक है ना। यहां से समीकरण हमें बताना है पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह। अगर पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह, इसका मान लो कोई भी ऐसे रेखा कहीं से जा रही है तो ये यक्स अक्ष को किस बिंदु पर काट रही है, यहाँ जो काट रही है ना, यहाँ पे कितना है, यहीं का हमें निर्देशांक बताना है, ठीक है ना, यहीं का हमें निर्देशांक बताना है। यही रेखा क्या है, पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह, यही रेखा है पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह। तो हमने बताया था अभी x बटा ए प्लस वाई बटा बी बराबर एक, ये होता है ना, ये यक्स अक्ष पे कटा अंतःखंड है, ये वाई अक्ष पे कटा अंतःखंड है, तो हम लोग इसी के रूप में इसको बना लेते हैं, किसको, पांच एक्स प्लस तीन वाई बराबर पंद्रह को। आप पंद्रह से दोनों तरफ भाग कर लो, तो यहाँ पे x बटा कितना हो जाएगा तीन प्लस ये y बटा कितना हो जाएगा पाँच, और ये पंद्रह से भाग करेंगे क्या आ जाएगा एक। तो हमें बताना था यक्स अक्ष को किस बिंदु पर काटता है, तो यक्स अक्ष पे कितना काटा है तीन, मतलब तीन कामा जीरो, क्योंकि यक्स अक्ष की बात किया है तो यक्स अक्ष यहीं पे है, यहाँ पे तीन कामा जीरो, तीन कामा जीरो जहां भी होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा थ्री कामा जीरो, ठीक है ना, हो गया, आसान था, सारे के सारे आसान क्वेश्चन है। ये देखो अच्छे क्वेश्चन में एक है, अच्छे सवालों में एक है। आइए देखते हैं, दिया गया है एक बटा दो का स्क्वायर माइनस वन प्लस एक बटा चार का स्क्वायर वन माइनस वन प्लस एक बटा छः का square minus one plus dot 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 एक बटा बीस का स्क्वायर माइनस वन का मान है। अब देखो ऐसे सवाल को हम लोग कैसे करते हैं, आइए लगाते हैं, देखते हैं। यहाँ पे इसमें क्या दिया है व्यंजक, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं डायरेक्ट, यहाँ से सॉल्व करना शुरू करेंगे। एक बटा दो का स्क्वायर माइनस वन, दो का स्क्वायर कितना चार, चार में से एक गया कितना तीन, चार में से एक गया कितना तीन, एक बटा तीन हो गया, प्लस एक बटा चार का स्क्वायर सोलह, सोलह में से एक गया कितना पंद्रह, एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा छह का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में से एक गया कितना पैंतीस, तो एक बटा पैंतीस। आगे है plus dot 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 dot, फिर प्लस एक बटा बीस का स्क्वायर माइनस वन, बीस का स्क्वायर चार सौ और चार सौ में से एक गया कितना, तीन सौ निन्यानवे, ठीक है ना, तीन सौ निन्यानवे। अब देखो इसको हम लोग कैसे करते हैं, इसको थोड़ा तोड़ते हैं। इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटा एक गुणे तीन, ठीक है ना, एक बटा एक गुणे तीन प्लस इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटा तीन गुणे पाँच प्लस इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटा पाँच गुणे सात और plus dot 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 इसको हम लोग लिख सकते हैं एक बटा उन्नीस गुणे इक्कीस। ऐसे लिखा जा सकता है ना, उन्नीस और इक्कीस का गुणा तीन सौ निन्यानवे, सात पच्चीस पैंतीस, पाँच तीन पंद्रह और तीन इक्कीस तीन लिखा जा सकता है ना। तो ऐसे जब सवाल आते हैं सर्वप्रथम हम लोग देखते हैं कि इनके बीच अंतर कितने का है, किनके बीच, ये देखो इनके बीच, इनके बीच अंतर कितने का है, दो का अंतर कितने का, दो का अंतर कितने का, दो का अंतर कितने का, दो का। तो हम जब पढ़ाते हैं इसको तो एक फार्मूला बताते हैं क्या, वन बाई डी और ब्रैकेट में one upon F minus one upon L, यही इसका ट्रिक होता है। एल मतलब लास्ट, लास्ट वाला आपका कितना होता है इक्कीस, ये है आपका एल, ये आपका क्या है एल है, ये आपका यहाँ पे अंतर दो था, ये आपका इक्कीस जो है ये है एल, एल मतलब लास्ट, और यहाँ पे वन जो है ये है आपका फर्स्ट, और यही जो डी है ना यही है दो। देखो हर जगह डी कितना है दो, ठीक है ना। तो यहाँ इनके जितने बीच अंतर होता है इनके बीच उसको हम लोग करते हैं एक बटे में एक बटा दो, और वन बाई एफ, एफ का मान कितना है एक, तो एक यहाँ पे एक आ गया और माइनस एक बटा एल, एल का मान कितना है इक्कीस, देखो इक्कीस, इक्कीस आ गया, ठीक है ना, एक बटा एक कर सकते हैं। तो देखो क्या हो जाएगा एक बटा दो और गुणे इक्कीस एक के इक्कीस में से एक गया कितना बीस बटा इक्कीस, दो से काट लो इसको दस बार में, तो ये हो जाएगा आपका दस बटा इक्कीस, यही आपका हो जाएगा क्या आंसर दस बटा इक्कीस। देखो कहाँ है दस बटा इक्कीस, ये थर्ड वाला ऑप्शन है ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर बन जाएगा। ठीक, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। ये देखो अच्छा सवाल है, देखो इसमें क्या दिया गया है, अंडर रूट छः प्लस अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट इक्कीस माइनस अंडर रूट पैंतीस गुणे अंडर रूट छः माइनस अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट इक्कीस माइनस अंडर रूट पैंतीस का मान बताइए। अब देखो यहाँ पे हम लोग करते क्या है ना, यहाँ पे हम लोग करते क्या है कि यहाँ से अच्छा रूट दो रूट दो दोनों में है, रूट दो और रूट दो दोनों में है ना। चलिए रूट दो हम लोग कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से देखो इस सिक्स को और रूट टेन में से हम लोग सबसे पहले इतने को देखो, यहाँ इतने को, इतने में देखो रूट सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट तीन, और प्लस लिखा गया है ना रूट टेन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, root two into root five लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो यही काम हम लोग करेंगे, ठीक है ना, इसी को हम डायरेक्ट कर रहे हैं। अब देखो रूट जो इसमें भी है, रूट दो इसमें भी है, तो रूट दो हम लोग कॉमन कर लेंगे, तो बचेगा क्या यहाँ पे अंडर रूट तीन और प्लस अंडर रूट पाँच, बचा कि नहीं बचा, बचा ना। और यहाँ पे देखो हम लोग माइनस अंडर रूट सात कॉमन ले लेते हैं, माइनस का रूट सेवन कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, अंडर रूट तीन, सात त्रिक इक्कीस, और माइनस और माइनस कॉमन कर लिए तो ये प्लस हो गया, सात पच्चीस पैंतीस अंडर रूट पाँच, इतना बचा ना, बचा कि नहीं बचा। चलिए इतना हो गया, इसको हम लोग करते हैं अपने बड़े ब्रेकेट में। फिर आगे इंटू है, इंटू हमारा ये वाला टर्म है, इसमें भी यही काम करेंगे। देखो अंडर रूट दो कॉमन ले लेंगे, यहाँ से अंडर रूट तीन कॉमन ले लेंगे, वही बात है, अंडर रूट सात, यहाँ से अंडर रूट हम लोग दो कॉमन जब करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, रूट टू कॉमन कर लो तो हमारा आएगा root three minus root five आया ना। और फिर हम लोग क्या करेंगे, प्लस का, प्लस का रूट सेवन कॉमन लेते हैं, रूट सेवन, तो अगले ब्रैकेट में क्या आएगा, रूट थ्री और माइनस रूट फाइव आया ना, और इसको बड़े ब्रैकेट में बंद कर देते हैं, ठीक है ना। देखो इसको, इसको हमने सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पे आप इसमें देखो रूट थ्री और प्लस फाइव इसमें भी, इसमें भी कॉमन हो जाएगा, तो एक ब्रैकेट में हमारा हो जाएगा root three plus root five हो गया ना। तो अगले में आपका क्या बचा, root two minus root seven, अगले में आपका बचा root two minus under root seven, बचा कि नहीं बचा। अब यहाँ देखो, यहाँ रूट थ्री माइनस फाइव इसमें भी है, इसमें भी कॉमन हो जाएगा, क्या हो जाएगा root three minus root five, तो अगले में क्या बचेगा, root two plus root seven, root two और प्लस रूट सेवन, बचा कि नहीं बचा। देखो अब क्या होगा, देखो यहां से देखो ये है हमारा, यहां देखिए ये चीज और ये चीज दोनों एक ही है, बस माइनस में है, ये चीज ये चीज दोनों एक ही है, प्लस माइनस में है, तो ये हमारा a plus B, ये हमारा a minus b, a square minus b square, ये हमारा a plus minus B, ये हमारा a plus b, a square minus b square, ठीक है ना, तो बन जाएगा। आइए देखते हैं, तो यहाँ से जब हम लोग इसको इसको लेंगे, इसको और इसको और इसको और इसको, ठीक है ना। चलिए जब इसको इसको हम लोग लेंगे तो a square minus b square, तीन का स्क्वायर तीन और माइनस बी का स्क्वायर कितना पाँच, ठीक है ना, तीन माइनस पाँच एक ब्रैकेट में। अगले में क्या आएगा, a square minus b square, दो का स्क्वायर और माइनस सात का स्क्वायर, अंडर रूट दो का स्क्वायर कितना दो और अंडर रूट सात का स्क्वायर सात। अब देखो ये क्या हो जाएगा, माइनस का दो, देखो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे आएगा माइनस का दो, यहाँ पे आएगा कितना, सात में से दो गया पाँच, सात में से दो गया कितना पाँच, माइनस का पाँच माइनस का दो, तो माइनस का दो माइनस का पाँच गुणा होने पे कितना हो जाएगा, प्लस का दस। यहाँ पे माइनस दो बचेगा, यहाँ पे माइनस पाँच बचेगा, और पाँच और दो का गुणा कितना दस, माइनस माइनस प्लस, तो आपका सी वाला आंसर हो जाएगा दस। ठीक है ना, बात समझ में आई। चलिए अब बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल देखें क्या है, ये देखो इस क्वेश्चन में बोला गया है यदि a equal to two point five, b equal to one point five, तो nine A square plus sixteen B square minus twenty four A B. ये तो सीधा सीधा फार्मूला दिया है, किसका किसका फार्मूला है ये, आ, ये हमारा है थ्री ए और माइनस फोर बी, इसी का वर्ग तो है, इसी का वर्ग तो ये लिखा गया है ना, तो कर लो तीन ए, ए का मान रख दो और बी का मान रख दो, पच्चीस तीन पचहत्तर मतलब सात दशमलव पाँच माइनस चार बी, पंद्रह चौके साठ मतलब छः, और इन्हीं का क्या है वर्ग है, तो कितना हो जाएगा one point five, one point five इसका वर्ग हो जाएगा, मतलब कितना two point two five, two point two five, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस और दो अंक बाद दशमलव टू पॉइंट टू फाइव, जहाँ भी होगा वही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। आसान था, बिल्कुल आसान सवाल था। देखो ये सवाल देखो, ये अच्छा सवाल है, इसको हम कहेंगे, इसको लगाएं। त्रिभुज एबीसी में कोण एडी में एडी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, बीसी पार्श्व को डी पर मिलता है, यदि बीडी बराबर पाँच सेंटीमीटर और बीसी बराबर सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर एबी अनुपात एसी है। आइए सबसे पहले जैसे कहा वैसे हम लोग फिगर बना लेते हैं, इसका एक फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखो ये हमारा त्रिभुज हुआ क्या, ए बी और सी, ए बी सी। ए डी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, ए डी कोण ए का आंतरिक द्विभाजक है, ये है डी, ये आंतरिक द्विभाजक है, मतलब इसको दो भागों में क्या कर रहा है, बांट रहा है। ये हमारा डी, ए डी, इसको <coughs> जो बी सी को डी पर मिलता, <coughs> बी सी को हमने डी पे मिला दिया। यदि बी डी बराबर पाँच, बी और डी ये है आपका पाँच, और बी सी बराबर सात दशमलव पाँच, बी और सी मतलब ये पूरा आपका दिया है सेवन पॉइंट फाइव। अच्छा ये पूरा अगर सेवन पॉइंट फाइव है, ये फाइव है, तो ये कितना होगा two point five, two point five होगा। तो ए बी अनुपात है ए सी, ए बी इतना, ए बी और बटा ए सी, तो देखो क्या हो जाएगा, सिंपल सा, सिंपल सा अगर इस दोनों त्रिभुज को हम अलग अलग कर दें, क्योंकि एक ही त्रिभुज के दोनों पार्ट है, तो यहाँ पे समरूपता वाला अगर हम लोग नियम लगाएंगे तो जो ए बी होगा ना, देखो सीधे सीधे इसमें बन जाएगा ए बी यहाँ पे ए बी और बटा ए सी, ए बी हम लोग लेंगे तो उसकी संगत बी सी, बी डी ले लेंगे, और हम लोग जब ए सी लेंगे तो उसके संगत सी डी ले लेंगे। तो मतलब हमारा क्या बनेगा, ए बी और बटा बी सी, ए सी पूछा था ना, ए सी, तो यही बराबर हमारा क्या बनेगा, ए बी के संगत हम लोग ले लेंगे बी डी, बी डी और ए सी के संगत ले लेंगे सी डी, ए सी के संगत क्या, सी डी। तो हमारा क्या आ जाएगा, बी डी कितना था, बी डी देखो आप बताओ, बी डी था हमारा पाँच, सी डी कितना था, सी डी था टू पॉइंट फाइव, इससे ये कटेगा दो बार में, तो हमारा क्या आ जाएगा दो बटा एक, मतलब दो अनुपात एक का अनुपात, दो अनुपात एक का अनुपात, एस बी बटा ए सी में दो अनुपात एक का अनुपात, ठीक है ना। यहाँ पे समरूपता के नियम से आराम से आ जाएगा, कुछ है नहीं इसमें। चलिए आगे आते हैं अगले सवाल पे, इसको देखो, देखें इसमें क्या कहा गया है, दो सममित बहुभुजों की भुजाएँ एक अनुपात दो के अनुपात में है, ठीक, और उनका प्रत्येक आंतरिक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है। बहुभुजों की भुजाओं की संख्या, देखो इनके भुजाओं की संख्या में बताना, कुछ भी नहीं करना। सबसे पहले तो आपको इसमें फार्मूला बहुभुज वाला पता होना चाहिए, क्या बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण और प्रत्येक बाह्य कोण का योगफल क्या कैसे कैसे होता है। भुजाएँ की संख्या दिया है, अगर भुजाओं की अनुपात, अगर पहली, अगर हम पहले बहुभुज की बात करें, अगर उसमें भुजाएँ यक्स हैं या एन है, एन है, तो अगर हम दूसरे की बात करेंगे तो उसमें कितना होंगे, टू एन। पहले के लिए हम लोग एन, दूसरे के लिए टू एन लेंगे। आंतरिक कोण, आंतरिक कोण में दो अनुपात तीन का अनुपात है, आंतरिक कोण में दो अनुपात तीन का अनुपात है। चलिए आइए हम लोग बहुभुज का प्रत्येक आंतरिक कोण निकालते हैं, अंतःकोण। अगर हम <clears throat> बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का हम अनुपात बनाएँ तो देखो भुजाएँ दिया है और उनका प्रत्येक आंतरिक कोण होता क्या है, N N minus two into एक सौ अस्सी, क्या होता है, एन माइनस टू एक सौ अस्सी, ये होता है बहुभुज के अंतःकोण का योगफल। अगर प्रत्येक अंतःकोण का योगफल कहता है तो इसी में हम लोग एन कर देते हैं, प्रत्येक अंतःकोण अब हो गया। किसी सम बहुभुज का प्रत्येक अंतःकोण का फार्मूला क्या होता है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी बटा एन, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे दो की बात किया गया है तो यहाँ पे ये एन वन एन वन हो जाएगा और बटा N two minus two into एक सौ अस्सी और बटा में क्या हो जाएगा एन टू। और इन्हीं दोनों के कोणों में क्या अनुपात है, ये हमने कोण बना लिया प्रत्येक अंतःकोण, और प्रत्येक आंतरिक कोण का दो अनुपात है तीन का अनुपात है, यही है कितना दो बटा तीन। अब देखो कुछ नहीं करना है, बस एन वन के स्थान पे हमें एन रख देना है और एन टू के स्थान पे हमें टू एन रख देना है, ठीक है ना, एन टू के स्थान पे टू एन रख देना है। तो आइए देखो रख देते हैं, यहाँ पे रख देते हैं, यहाँ देखो रखते हैं क्या हो जाएगा, एन वन के स्थान पे हम लोग एन रखेंगे तो एन माइनस टू हो जाएगा और इंटू एक सौ अस्सी हो जाएगा। अभी देखो और एन यहाँ पे हो जाएगा एन बटा, अब एन टू के स्थान पे हम लोग टू एन रखेंगे, टू एन माइनस टू हो जाएगा इंटू एक सौ अस्सी हो जाएगा और बटा क्या हो जाएगा, टू एन हो जाएगा, हो जाएगा ना। और यही बराबर कितना, दो बटा तीन। अब देखो यहाँ देखो सबसे पहले इस 180 से तो ये कटेगा, इस एन से ये एन कटेगा, और यहाँ इस दो से यहाँ से दो कॉमन करके काट देंगे तो यहाँ एन माइनस वन बचेगा, ठीक है ना। एन माइनस टू बटा एन माइनस वन बराबर दो बटा तीन। हमारा क्या बचा, यहाँ देखते हैं, एन माइनस टू बचा ऊपर और नीचे क्या बचा, एन माइनस वन बचा, बराबर ही क्या बचा है, दो बटा तीन। अब देखो तिरछा गुणा कर लो, तिरछा गुणा कर लो, थ्री एन माइनस सिक्स बराबर टू एन माइनस टू। अब देखो क्या करेंगे, एन को इधर लाएंगे, तीन एन में से एन घट गया, एन बचा एन और बराबर ये देखो छः इधर ले जाओ, छः प्लस हो जाएगा, छः में से तो हो गया कितना, चार। एन बराबर चार आया तो आपका टू एन बराबर क्या आएगा, आठ आएगा, मतलब चार और आठ हो जाएगा, क्योंकि एक में एन है दूसरे में टू एन है, चार और आठ हमारा क्या हो जाएगा, भुजाओं की संख्या हो जाएगी, ये हमारा आंसर बन जाएगा। समझ में आई ना बात। चलिए अब बढ़ते हैं अगले सवाल पे। यहाँ देखो हमें P का मान बताना है, find the value of P। P का मान क्या है, यदि चार पे घात दो पी बराबर एक बटा सोलह। अच्छा हम चार पे घात दो पी को क्या हम लोग दो पे घात दो पे घात कितना चार पी नहीं कर सकते हैं भाई, दो पे घात चार पी करेंगे बात वही है, हमने क्या किया चार का स्क्वायर कर दिया, चार को हमने दो का स्क्वायर लिख दिया तो दो और दो का गुणा कितना चार पी हो जाएगा बराबर। इसी सोलह को हम लोग क्या एक बटा दो की घात चार लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो दो पे घात चार पी बराबर हो जाएगा, इस दो को हम लोग ऊपर लेके जाएंगे तो दो पे घात यही माइनस चार हो जाएगा, घात क्या हो जाएगी माइनस में हो जाएगी। तो आपका देखो चार पी बराबर, अब आधार बराबर तो घात भी बराबर, चार पी बराबर आपका माइनस चार, तो पी बराबर आपका कितना आ गया चार से चार काट दो, पी बराबर माइनस पी का मान कितना माइनस वन, माइनस का वन, माइनस का वन, ठीक है ना, ये हो गया। देखते हैं और क्या क्या सवाल है। ये देखो फटाक से इसको लगाओ, बीस और साठ के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का योगफल, ये काम आपका है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। बीस और साठ के बीच, जैसे बीस साठ की अभाज्य संख्या है, बीस के बाद तेईस है, तेईस के बाद हमारा कितना है उनतीस है, उनतीस के बाद हमारा इकतीस है, इकतीस के बाद हमारा सैंतीस है, सैंतीस के बाद हमारा इकतालीस है, इकतालीस, ऐसे ऐसे ही सैंतालीस जो साठ तक है सबको लिख के ऐसे जोड़ लेना है। इसका कोई फार्मूला नहीं है, कोई, कोई इसका शॉर्ट ट्रिक नहीं है, इसको आपको जोड़ के और इकाई अंक से आपको काम करना है। सबका केवल इकाई इकाई अंक जोड़ लेंगे तो सबका इकाई अंक अलग अलग है, जिसका इकाई अंक मैच खा जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं।
देखिए इस सवाल को दिया है, यक्स एक काम को छः दिन में कर सकता है, एक्स और वाई मिलकर एक बटा दो दिन में काम पूरा कर सकते हैं, वाई अकेला काम किस दिन में। ऐसा सवाल हमने वर्क एंड टाइम चैप्टर पढ़ा दिया है, आप लोग देख लीजिएगा, ऐसा हमने करवाया हुआ है। इसके लिए हमने क्या बताया था, जैसे अगर ए बी है या एक्स वाई है तो एक्स इंटू वाई और बटा एक्स माइनस वाई, एक्स और वाई का अंतर कब, जब दो लोगों का काम दिया हो और एक का काम दिया हो दूसरे का काम निकालना हो, तब ऐसे करते हैं। तो एक छः दिन में करता है, वाई छः दिन में करता है, और दोनों मिलके डेढ़ दिन में करते हैं, तीन बटा दो दिन में, और इनका अंतर, इनका अंतर, इन दोनों का अंतर ले लो, छः दूनी बारह, बारह में से तीन गए नौ, नौ बटा दो। अब देखो इस दो से इस दो को काट लो, इस तीन से इसको काटोगे तीन बार में, और इस तीन से ये छः कटेगा दो बार में, तो आपका क्या आ जाएगा, दो। कितना आएगा आपका, दो दिन। तो दो दिन हमारा क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। देख लीजिएगा, कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा, हमने जल्दी से सॉल्व कर दिया, दो आ गया है, ठीक है ना। आप लोग इसको एक बार ठीक से देख लीजिएगा अच्छे से, कैलकुलेशन जरूर चेक कर लिया करें, ठीक है ना। तो हमारा कितना आंसर आ गया, दो आ गया, ठीक, दो आ गया। चलिए आते हैं अगले सवाल पे। अगला क्वेश्चन हमारा दे रखा है, आठ आदमी एक गड्ढा बीस दिन में खोद सकते हैं, यदि एक आदमी एक लड़के से आधा काम अधिक करता है तो चार आदमी और नौ लड़के उसी गड्ढे को कितने दिन में खोदेंगे। आठ आदमी बीस दिन में, आठ आदमी बीस दिन में करते हैं, एक आदमी एक लड़के से आधा काम अधिक करता है, ठीक है ना। तो चार आदमी और एक, देखो यहाँ पे एक आदमी जो है वन मैन, ये बराबर है एक लड़के से आधा काम अधिक करता है। लड़का जितना काम करेगा ना उसका आधा अधिक करेगा, मतलब लड़के का डेढ़ गुना काम करेगा। आधा अधिक का क्या मतलब है, डेढ़ गुना, मतलब डेढ़ गुना मतलब क्या, तीन बटा दो बॉयज, ये बॉयज है। तो आदमी और एक आदमी के स्थान पे इतना बॉयज या एक बॉयज अगर हम लोग निकालेंगे तो दो बटा तीन मैन ये हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो हमें बताना चार आदमी नौ लड़के उसी गड्ढे को कितने दिन में करेंगे। अगर जिस गड्ढे को आठ आदमी कितने दिन में करते हैं, बीस दिन में करते हैं, उसी गड्ढे को चार आदमी और नौ लड़के, चार मैन और plus nine boys, nine boys, नौ बॉय को हम लोग आदमी बनाएंगे तो एक आदमी एक लड़का बराबर कितना, दो बटा तीन आदमी, तो यहाँ पे दो बटा तीन मैन। यही हमें बताना कितने दिन में करेंगे, तो हम मान रहे हैं यन दिन में करेंगे। तीन से इसको काट लो, तीन बार में तीन दूनी छः, छः चार दस, तो ये क्या आपका आ गया आठ गुणे बीस बराबर दस गुणे यन दिन में। दस से इसको काट दो तो यन बराबर आपका क्या आ गया सोलह। सोलह हमारा क्या हो जाएगा आंसर। देखो सोलह ढूंढो, सोलह दिन में क्या करेंगे, काम को खत्म कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं, देखते हैं। ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन, ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन। देखो क्या दिया गया है, छात्रों के एक समूह ने एक निर्माण कार्य साठ दिन में पूरा करने की योजना बनाई, उनमें से पांच छात्र नहीं आ पाए और काम अस्सी दिन में पूरा हुआ। आरंभ में छात्रों की कुल संख्या, बिल्कुल ये सब सारे क्वेश्चन हमने करवा रखे हैं, सारे क्वेश्चन ऐसे करवाए हुए हैं। चलिए फिर से यहाँ पे एक बार इसको देखते हैं। कुछ लड़के के एक समूह ने साठ दिन में कार्य करने का ठेका लिया, माना हमने लड़कों की संख्या यक्स, ये करते साठ दिन में, यक्स लड़के साठ दिन में इतना काम करेंगे, काम कितना, इतना काम है। इसी काम को उनमें से पांच छात्र नहीं आए, तो पांच छात्र जब नहीं आए तो कितने छात्र ने किया होगा, यक्स माइनस पांच छात्र। और कितने दिन में काम को किए, अस्सी दिन में किए, अस्सी दिन में किए, इतना ही काम ये लोग अस्सी दिन में किए। तो अब यहाँ से हमें यक्स का मान निकालना है, निकाल लेते हैं। बीस से काटा इसको तीन बार में, बीस से काटा इसको हम लोग चार बार में, तो ये हो गया तीन एक्स और इधर बराबर चार एक्स माइनस चार पंचे बीस, बीस इधर लाओ, बीस ये प्लस हो जाएगा और तीन उधर जाएगा, चार में से घटेगा तो एक्स, एक्स बराबर क्या बीस आ गया, तो मतलब प्रारंभ में कितने कितने छात्रों की संख्या कुल थी बीस, ठीक है ना। तो ये हमारा था प्रैक्टिस सेट। अब हम लोग मिलेंगे नए सेट के साथ, तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। अब मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।